अक्सर डायबिटिक पेशेंट्स दो तरह के टेस्ट ज़रूर करवाते हैं। पहला, खाना खाने से पहले यानी खाली पेट, जिसे फास्टिंग ब्लड शुगर टेस्ट कहते हैं, और दूसरा खाना खाने के दो घंटे बाद, जिसे पीपी यानी post prandial blood sugar test कहते हैं। पर डायबिटिक पेशेंट्स के लिए एक और इम्पोर्टेंट टेस्ट होता है जिसे H B A one C test कहते हैं। आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं H B A one C test से जुड़ी हुई चार इंपॉर्टेंट बातों के बारे में, जैसे first, H B A one C test क्या होता है, second, H B A one C test की नॉर्मल रेंज क्या होती है, थर्ड, ये किसे कराना चाहिए, एंड फोर्थ, इसकी क्या लिमिटेशंस होती हैं। मैं Ranjeet Singh, diabetes specialist, health coach and nutritionist, Ayurvedic Ranjeet YouTube channel में आप सभी का स्वागत करता हूं। तो चलिए समझने की कोशिश करते हैं H B A one C test को मॉडर्न साइंस के हिसाब से। तो H B A one C की फुल फॉर्म ग्लाइकेटेड या ग्लाइकोसाइलेटेड हीमोग्लोबिन होती है। इसे H B A one C या एच बी ए वन या ए वन सी भी कहते हैं। डायबिटिक पेशेंट्स में H B A one C blood test करवाने से तीन महीने की एवरेज ब्लड शुगर का पता चलता है। जब हमारे आरबीसीज में मौजूद हीमोग्लोबिन के साथ ग्लूकोज चिपकता है या मिलता है तो H B A one C बनता है। इस टेस्ट की एक खासियत यह है कि इसे दिन में कभी भी करवा सकते हैं, चाहे खाना खाने से पहले या बाद में। अगर बात करें इसकी नॉर्मल रेंज के बारे में तो पाँच पॉइंट सात से नीचे ये नॉर्मल माना जाता है। पाँच पॉइंट आठ से छह पॉइंट पाँच के बीच में प्री डायबिटीज़ माने डायबिटीज़ होने वाली है ऐसा माना जाता है, अभी हुई नहीं है। और छह पॉइंट पाँच से ऊपर हुआ तो माने आपको डायबिटीज़ हो चुकी है। लेकिन ये सभी के सभी आंकड़े मॉडर्न साइंस के हिसाब से हैं। अगर आप नॉर्मल ब्लड शुगर लेवल के बारे में डिटेल में जानना चाहते हैं तो आप हमारा ये वाला वीडियो ज़रूर देखें, आपको बहुत कुछ समझ में आएगा, बहुत कुछ सीखने को मिलेगा। अब H B A one C जितना ज़्यादा होगा, शरीर के दूसरे अंगों को डायबिटीज़ रोग से उतना नुकसान पहुंचने का खतरा बढ़ जाता है। लेबोरेटरी में H B A one C test करवाने के चार मेथड होते हैं, जैसे first H P L C यानी high performance liquid chromatography, second enzyme assay, Third immunoassay and fourth borate affinity chromatography. अब इन चारों टेस्ट को करवाने की अलग अलग मशीन होती हैं, पर सबसे अच्छा और भरोसेमंद H P L C method होता है, यानी फर्स्ट वाला मेथड बहुत अच्छा होता है। तो आप इसी मेथड से अपना टेस्ट करवाएं। इस टेस्ट को करवाने से हमें चार बातों का पता चलता है। फर्स्ट, कहीं आपको प्री डायबिटीज़ की शिकायत तो नहीं है। सेकंड, कहीं आपको डायबिटीज़ तो नहीं हो गई है। थर्ड, अगर आप डायबिटिक पेशेंट हैं तो आपका शुगर लेवल कैसा चल रहा है। एंड फोर्थ, अगर आपके डॉक्टर को आपकी डायबिटीज़ की मेडिसिन या इंसुलिन के डोज में कुछ बदलाव करना है तो H B A one C test करवाया जाता है। अब H B A one C test उन लोगों को तो ज़रूर करवाना चाहिए जिन्हें डायबिटीज़ की फैमिली हिस्ट्री हो, यानी उनके परिवार में उनकी माता को, पिता को, भाई को, बहन को, किसी को डायबिटीज़ की शिकायत हो तो वो लोग ज़रूर इस टेस्ट को करवाएं। सेकंड, ओबेसिटी यानी मोटापा या बीपी की समस्या होने पर भी इस टेस्ट को करवाना चाहिए। थर्ड, जिन्हें पहले से ही डायबिटीज़ है उन्हें H B A one C test तीन से छः महीने पर करवाना चाहिए, इससे ब्लड शुगर का पता चलता रहता है। एंड फोर्थ, डायबिटीज़ के सिम्टम महसूस हो रहे हों, जैसे अधिक प्यास लगना, अधिक पेशाब लगना, अधिक भूख लगना या थकावट वगैरह महसूस होना, तो आप H B A one C test ज़रूर करवाएं, इससे बिल्कुल क्लियर बात पता चल जाती है। सावधानी के तौर पर कुछ केसेस में H B A one C test की एक्यूरेट वैल्यू नहीं आती। किसी भी व्यक्ति के शरीर से अधिक ब्लड लॉस हो गया हो, यानी शरीर से अधिक खून निकल गया हो उनमें, या फिर किसी भी व्यक्ति को एनीमिया यानी खून की कमी की शिकायत हो, इन सभी में H B A one C की वैल्यू करेक्ट ना आके H B A one C की वैल्यू हमेशा कम ही आएगी। तो ये इस टेस्ट की लिमिटेशंस होती हैं। I hope आज की वीडियो से आपको बहुत कुछ सीखने को मिला होगा, बहुत कुछ समझ आया होगा। अपना ख्याल रखें, वीडियो को लाइक करें और जाते जाते इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के साथ ज़रूर शेयर करें।